खबर गाओं की हो या किसान की, महिला की हो या सफल इनसान की, हर अच्छी खबर दिखाएगा ग्रामी न्यूज ग्रामी न्यूज यूट्यूब पर देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबाएं नमस्कार मैं हूँ पारुल्यादव और आप देख रही हैं क्रामी न्यूज जम्मू कश्मीर के पुलवामा में हुए आतंकी हमले को लेकर आज भी हर कोई गुस्से में है पूरा देश इंतिजार कर रहा है कि आतंकी हमले में हुए शही जवानों का बदला कब लिया जाएगा हमले को लेकर पाकिस्तानी प्धान मंत्री इमरान खान ने 19 वरवरी को एक बयान सारी किया था जिसका सपोर्ट करने पाकिस्तानी सिंगर अली जफर सामने आय थे लेकिन अली को इमरान खान का सपोर्ट करना भारी पड़ गया और देखते ही देखते लोग उनसे खपा हो गए अली जफर सोशल मेडिया पर ट्रोलिंग का शिकार हो रही है खासकर इंडियन फैंस तो अली जफर से इतना खफा हैं क्यों रे इंडिया आने पर सबक सिखाने की बात भी कर रहे हैं इमरान खान ने अपने बयान में कहा था कि पुलवमा मामले में हो रही जांच को लेकर पाकिस्तान भारत का सपोर्ट करेगा अगर इस हमले का पाकिस्तान के साथ कोई संबंद मिलता है तो हम जमिदारों पर कारवाही भी करेंगे लेकिन इसके अलावा इमरान ने ये भी कहा कि अगर भारत हम पर हमला करेगा तो हम भी जवाब सरूर देंगे पाग प्रधान मंतरी इमरान खान ने कहा कि हम हिंदुस्तान में आवाजे सुन रहे हैं पॉलिटिशन बोर रहे हैं कि पाकिस्तान को सबक सिखाना चाहिए बदला लेना चाहिए स्ट्राइक करनी चाहिए अगर आप समझते हैं कि पाकिस्तान के उपर किसी किस्म का हमला करेंगे पाकिस्तान पलटवार करने का सोचेगा नहीं तो आप गलस सोच रहे हैं पाकिस्तान पलटवार करेगा कोई और दूसरा रास्ता नहीं होगा इसके सिवा उनके इसी बयान को लेकर पाकिस्तानी सिंगर एक्टर अली जफर ने ट्विटर पर लिखा क्या स्पीच है सर अली जफर के स्ट्विट के बाद इंडियन फैंस का गुस्सा बढ़क उटा और लोगों ने अली को जमकर खरी खोटी सुनाई इन में से कुछ कमेंट हम आपको दिखा रही हैं कुछ फैंस ने कहा कि दोबारा भारत मत आना वरना बहुत पिटाई होगी एक यूजर ने लिखा कि अब आके दिखा इंडिया में तो वहीं एक यूजर ने ये भी लिखा कि बिरोजकारी में इंसान क्या-क्या अनाप्चनाप सोचता है ये देखकर आप साफ अंदाजा लगा सकते हैं कि लोग अली से कितना खपा है बता दे कि अली जफर ने साल 2010 में तेरे बिन लादेंग फिल्म से बॉल्यूड में डेब्यू किया था इसके अलावा वो केटिना कैफ के साथ मेरे बिदर की दुलन और तापसी पन्नों के साथ चश्मे बदूर डियर सिंदिगी के विल्विल जैसे फिल्मों में भी नजर आ चुके हैं हला और शोरकुल वाली खबरों से दूर रहने के लिए आप देखते रहे हैं ग्रामी न्यूस नमस्कार